Good afternoon friend. Once again today we are going to discuss on Indian polity and constitution. इससे पहले हम लोग इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशंस पे डिस्कस किए थे और हम लोग ये डिस्कस किए थे कि कॉन्स्टिट्यूशंस क्या है, कहाँ से आया, क्यों आया। आज हम लोग जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस के सर्टेन की फीचर्स पे हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस के सर्टेन की फीचर्स को अगर हम लोग देखें तो हम लोग को ये पता चलेगा कि इसके पीछे भी कुछ ना कुछ बातें रही होंगी जिसके वजह से जो है हम लोगों को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस की कुछ फीचर्स को देखने की जरूरत है। जैसे हम लोग फीचर्स की बात करते हैं तो हमारे यहाँ जो फीचर्स है, जैसे हम लोग देखते हैं क्या कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस की फीचर्स। अब इसमें जो की फीचर्स है, जैसे पहला जो फीचर्स है क्या है, फेडरलिज्म है। दूसरा सिस्टम, दूसरा जो फीचर्स है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तीसरा जो है सेपरेशन ऑफ पावर्स है। नेक्स्ट जो है फंडामेंटल राइट्स है। उसके नेक्स्ट जो है सेकुलरिज्म है। तो कई सारे हम लोगों के जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस में फीचर्स को हम लोग देखते हैं, लेकिन उससे पहले जो हम लोग ये देखते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस में जो फीचर्स देखते हैं इसके पीछे जो है रीजन क्या है। एक्चुअली में हम लोगों को एक बात जो है पता होगा, पता ये होगा कि एक्चुअल में है क्या जो हमें जो है आज जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस की जरूरत पड़ी, क्या वजह है कि जो है हम लोगों को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस की जो है जरूरत पड़ी और इसके पीछे जो है रीजन क्या है। तो जब हम लोग देखते हैं तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस की जरूरत क्यों पड़ी, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हमारे यहाँ किसका रूल था, हमारे यहाँ जो है ब्रिटिश रूल हुआ करता था। अगर हमारे यहाँ ब्रिटिश रूल हुआ करता था तो इसका मतलब हम लोगों को किसकी, हम लोगों को जो है सर्टेन राइट्स की जरूरत थी। अगर हम लोगों को सर्टेन राइट्स की जरूरत थी, सर्टेन लिबर्टी की जरूरत थी, तो इसका मतलब यह है कि मेरे पास कोई राइट्स ही नहीं रहा होगा। ड्यूरिंग ब्रिटिश टाइम पे अगर हम लोग देखते हैं, जब हम लोग ब्रिटिश काल में देखते हैं, जब ब्रिटिश काल में हम लोग देखते हैं तो एक्चुअल में क्या होता है, ड्यूरिंग ब्रिटिश गवर्नमेंट में जब हम लोग देखते हैं तो उस वक्त क्या नजर आता है एक्चुअल में देखिए तो ब्रिटिश ब्रिटिश हमारे यहाँ क्या करते थे? हुकूमत करते थे। हम लोगों को क्या किए थे? गुलाम बनाए थे। उस वक्त हर इंसान को किसकी जरूरत थी? सर्टेन राइट्स की जरूरत थी और सर्टेन लिबर्टी की जरूरत थी। अब अगर हम लोग राइट्स की बात करें तो क्या फंडामेंटल राइट, जो फंडामेंटल राइट क्या है, वो बेसिक राइट्स को हम लोग क्या कहते हैं? फंडामेंटल राइट कहते हैं कि एक इंसान को अपनी जिंदगी जीने के लिए वो सभी राइट्स की जरूरत होती है और उसी सभी जरूरत की राइट्स को हम लोग क्या कहते हैं? फंडामेंटल राइट्स कहते हैं। इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, अभी डिस्कस करेंगे। फंडामेंटल राइट्स की जरूरत थी, वो भी नहीं मिला। लिबर्टी की भी जरूरत थी, वो भी हम लोगों को नहीं मिला। साथ में जो है सर्टेन हम लोगों को किसकी जरूरत थी? रूल्स की जरूरत थी, वो भी हम लोगों को नहीं मिला। साथ में हम लोगों को सर्टेन रेगुलेशंस की जरूरत थी, वो भी हम लोगों को नहीं मिला। हम लोग ये सोच सकते हैं कि एक इंसान को अगर ये सभी चीजें ना मिले तो क्या वो इंसान अपनी जिंदगी में तरक्की कर सकता है? यकीनन हम लोग कह सकते हैं कि कोई भी इंसान इन सभी चीजों के बगैर अपनी जिंदगी में कोई भी तरक्की नहीं कर सकता है। इसलिए तरक्की करने के लिए, इंसान को अच्छी जिंदगी जीने के लिए इन सभी चीजों की जरूरत थी। साथ में एक चीज और भी हम यहाँ पे जो है देखते थे कि एक चीज और है कि जब कोई स्टेट, जब कोई स्टेट में क्या ना हो, रूल ना हो, रूल मीन्स नियम, जब तक किसी स्टेट में एक प्रॉपर नियम नहीं होगा तो कहीं ना कहीं से उस स्टेट को हम लोग क्या कह सकते हैं कि जो है रूललेस स्टेट कह सकते हैं। अगर रूललेस स्टेट है तो इसका मतलब क्या है, क्या वो डेमोक्रेटिक स्टेट है, क्या वो एक स्टेट प्रॉपर स्टेट है? हम लोग कह सकते हैं नहीं। क्यों? क्योंकि जिस स्टेट में सर्टेन रूल ना हो, सर्टेन रेगुलेशन ना हो, तो वो स्टेट अच्छा कर ही नहीं सकता है, या उस स्टेट में जो है लोगों की कंडीशन अच्छा हो ही नहीं सकता है। वैसे कंडीशंस में हम लोग क्या कहेंगे, the state become my, the state become functioning as a might is right. मतलब जो जैसा चाहता है वैसा जो है स्टेट में करता है, या वही होगा जो ताकतवर है वही फिर अपना क्या करेगा, रूल्स एंड रेगुलेशंस को मेंटेन करेगा और उसी की तरह जो है जैसा वो चाहेगा स्टेट को रन करेगा। तो ऐसे कंडीशंस में एक स्टेट का क्या होना चाहिए, रूल होना चाहिए। Without rules and regulations state can, uh, can not functioning properly. इसी तरह से हम लोग देखे थे कि ये देखिए कि एक स्टेट के लिए किसकी जरूरत पड़ी, कॉन्स्टिट्यूशंस की जरूरत पड़ी। अच्छा, ये कॉन्स्टिट्यूशंस को जो जरूरत पड़ी इसलिए पड़ी थी कि हमें जो एक सर्टेन किसकी ज-, क्या किया जाए, एक सर्टेन जो है रूल्स एंड रेगुलेशंस को मेंटेन किया जाए। फिर इसी को जब हम लोग देखते हैं कि इसके जब की फीचर्स को देखते हैं तो इससे पता ये चलता है कि इस संविधान को बनने के लिए, भारत के संविधान को बनने के लिए सर्टेन एक किसकी जरूरत पड़ी होगी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की पड़ी होगी। ये इसलिए पड़ी होगी क्योंकि जैसे ही ब्रिटिश से हम लोग जो है या ब्रिटिश हुकूमत से हम लोग आजाद हुए तो आजादी के जस्ट बाद हम लोग को एक चीज ये नजर आया कि हम लोग को जो है एक रूल बनाने के लिए क्या करना चाहिए, कुछ लोगों को इकट्ठा करना चाहिए। कुछ लोग मीन्स वो लोग जो इस देश के लिए प्रॉपर तरीके से रूल बना सके और प्रॉपर तरीके से चीजों को समझ सके कि एक्चुअल में क्या है। तो इसके लिए जो है क्या किए हम लोग, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए और किसके तहत बनाए, ये जो है एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के तहत बनाए। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग जो है संविधान सभा भी कहते हैं। और संविधान सभा के तहत क्या किया गया, संविधान को बनाया गया। और 26 जनवरी, हम लोग इस डेट को जानते हैं, 26 जनवरी 1950 को मेरा संविधान किसमें आया, केम इनटू फोर्स। मेरा संविधान जो है लागू किया गया। और जैसे ही मेरा संविधान लागू हुआ तो उसमें सर्टेन जो है फीचर्स दिखने को मिले। अब देखिए, जैसे ही मेरा देश जो है आजाद हुआ और कॉन्स्टिट्यूशंस बनाया, तो उसके बाद जो हमने जो अपने संविधान में जो की फीचर्स के तौर पे रखे हैं, सबसे जो पहला चीज दिखने को मिलता है, ये क्या दिखने को मिलता है, फेडरलिज्म। अब ये हम लोग देखते हैं कि फेडरलिज्म क्या है, क्योंकि जो फेडरल जो कॉन्सेप्ट है एक्चुअल में क्या है और इंडिया जैसे देश को फेडरलिज्म की जरूरत क्यों पड़ी। जब हम लोग बात करते हैं फेडरलिज्म की, तो ये जो कॉन्सेप्ट है फेडरलिज्म का, ये कॉन्सेप्ट जस्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में रखा गया, लेकिन ये कॉन्सेप्ट बहुत पहले से वर्क करता था। और ये जो हम लोगों को दिखने को मिला, कब दिखा, दिखने को मिला, ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का है, इसमें भी हम लोगों को जो है क्या फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट दिखने को मिला। और ये किस फॉर्म में दि-, दिखने को मिला, डिवीजन ऑफ सब्जेक्ट। और आज भी जब हम लोग बात करते हैं कि सर्टेन शेड्यूल के तहत हम लोग क्या किए हैं, डिवीजन ऑफ सब्जेक्ट किए हैं, क्योंकि हमारे यहाँ शेड्यूल को जो है तीन पार्ट में डिवाइड किए हैं। अगर हम लोग शेड्यूल को देखें तो वो तीन पार्ट में क्या-क्या है, तो पहला जो बात, पहला जो पार्ट है वो है सेंट्रल लिस्ट, दूसरा जो है स्टेट लिस्ट और तीसरा जो है कंकरेंट लिस्ट। तो हम लोग जो है फेडरलिज्म को, अ, ये जो है एक लिस्ट के तहत भी देख सकते हैं और इसमें जो सब्जेक्ट है, सर्टेन सब्जेक्ट जो डिफाइन किए गए हैं उसके तहत भी देख सकते हैं। लेकिन हम लोग फेडरलिज्म को इंडिया में जो, जो, अ, देखते हैं वो इस बिहाफ पे देखते हैं कि जो है क्या है एक्चुअल में फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट। तो फेडरलिज्म का जब कॉन्सेप्ट देखते हैं हम लोग तो इसमें जो है एक चीज ये नजर आता है कि डिवीजन ऑफ पावर और कंसंट्रेशन ऑफ पावर। ये जो है पहला देखिएगा, पहला है हम लोग जब जैसे ही बात करते हैं किसकी, फेडरलिज्म की, जब फेडरलिज्म की हम लोग बात करते हैं तो हम लोगों को तीन चीजें नजर आता है। पहला जो है नजर आता है क्या, सेंटर, दूसरा नजर आता है स्टेट और तीसरा नजर आता है लोकल। पहला सेंटर, दूसरा स्टेट, तीसरा जो नजर आता है पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस। एक्चुअली में जब फेडरलिज्म को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं तो बेस इसका क्या है, ये है। लेकिन अगर हम लोग फेडरलिज्म का डिफिनेशन दें तो डिफिनेशन का क्या मतलब है, तो हम लोग कह सकते हैं division of power, division of power. ये जो है फेडरलिज्म का मतलब ही है division of power and power has been divided from centre to state to local. ऐसा क्यों किया गया, ये जो है बात नजर आती है, ऐसा क्यों किया गया, ऐसा क्यों हम लोगों ने सोचा कि फेडरलिज्म होना चाहिए, यूनिटरी नहीं होना चाहिए, ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए हम लोगों की अगर कॉन्स्टिट्यूशंस की बात करें तो हम लोग क्या कहते हैं कि मेरा जो कॉन्स्टिट्यूशन है क्या है, ना ही तो कंप्लीट फेडरल है और ना ही तो कंप्लीट यूनिटरी है। देखिए हमारे यहाँ दो चीज नजर आती है, यहाँ पे क्या है, एक unitary, unitary form and federal feature.
जब हम लोग यूनिटरी फॉर्म और फेडरल फीचर्स की बात करते हैं तो इसका मतलब यह है कि हम लोग जो है जब संविधान को बनाए या हमारे संविधान बनाने के जो लोग थे उन लोगों ने कहा कि यूनिटरी नहीं होना चाहिए। यूनिटरी का मतलब यह कि concentration of power at the central level, मतलब पावर जो है क्या है, सिर्फ और सिर्फ किसी एक के हाथ में होगा, इसका पावर का जो है डिवीजन नहीं होगा। कहा कि अगर पावर सिर्फ और सिर्फ यूनिटरी फॉर्म में हो तो कहीं ना कहीं से क्या होगा, इसका जो है बहुत ज्यादा नुकसान होगा। हो सकता है कि पावर अगर किसी के हाथ में हो तो फिर जो है वो जो है डेमोक्रेसी के बजाय डिक्टेटर फॉर्म में आ जाए। मतलब ये जो डिक्टेटर जो वर्ड है, ये डिक्टेटर का मतलब है तानाशाही। कहीं ऐसा तो नहीं कि तानाशाह हो जाए। और जैसे कि हम लोग जानते हैं, जानते ये हैं कि power corrupt, absolute power corrupt absolutely, लेकिन किसी एक के हाथ में अगर कंप्लीट पावर हो तो क्या हो सकता है कि वो जो है करप्ट हो सकता है। इसलिए जो है हम लोगों में, हम लोगों ने क्या किया, ना ही तो सिर्फ और सिर्फ फेडरल फीचर्स रखे और ना ही तो जो है यूनिटी रखे। इसलिए हमारे संविधान ने क्या किया कि क्वासी फेडरल, जो हम लोग कहते हैं ना क्वासी, मतलब क्वासी, ये जो है क्या है आधा, मतलब हम लोग क्या किए, डिवीजन किए। और इसी को आज के टाइम में हम लोग एक वर्ड और जान सकते हैं इसमें, इसमें क्या है, एक है सेंट्रलाइजेशन और दूसरा है डिसेंट्रलाइजेशन, जो कि इसी से रिलेटेड है। एक क्या है सेंट्रलाइजेशन और दूसरा है decentralisation. Decentralisation, centralisation and decentralisation. Centralisation का मतलब होता है कि concentration of power at the central level, और डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कि devolution of power from centre to the centre to the local level. तो ये जो है कॉन्सेप्ट है कि सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, फेडरलिज्म कहते हैं। इंडिया में हमारे संविधान के जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में संविधान को बनाया गया तो उसमें जो है फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट को रखा गया और कहा गया कि हमारे यहाँ पावर जो होगा क्या होगा, डिवीजन में होगा। पहला जो डिवीजन है उसमें कौन है, सेंटर है, और सेंटर है तो इसका मतलब क्या है कि पार्लियामेंट।
पार्लियामेंट। पहला ये है कि पार्लियामेंट के पास क्या होगा, अथॉरिटी होगा, सेंटर होगा, जो क्या करेंगे, पूरे देश के लिए ये जो है लॉ बनाएँगे और पूरे देश के लिए जो है ये जो है पॉलिसीज बनाएँगे और साथ में जो इंटरनेशनल जो रिलेशंस में जो इंटरनेशनल रिलेशंस को प्रमोट करने की जरूरत पड़े या इंटरनेशनल रिलेशंस में किसी डील्स की जरूरत पड़े तो ऐसे कंडीशंस में कौन रिस्पॉन्सिबल होंगे, इट मीन्स सेंटर रिस्पॉन्सिबल होंगे। हो सकता है कि डिफेंस के मामले में कोई इश्यूज हो तो उसका सॉर्ट आउट कौन करेंगे, तो सेंटर करेंगे। हो सकता है कि मेरे पड़ोसी देशों के साथ कोई <clears throat> ना इत्तफाकी हो रहा हो तो वैसे कंडीशंस में कौन उस मैटर को डील करेंगे, तो सेंटर करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि कहा कि हमारे यहाँ सेंटर के पास भी क्या है, पावर है, और साथ में पावर का डिवीजन किसके पास करते हैं, स्टेट को भी करते हैं। और स्टेट में क्या होता है कि सर्टेन स्टेट असेंबली होता है कि हमारे यहाँ जितने भी स्टेट हैं सभी स्टेट में क्या है, स्टेट असेंबली है, और स्टेट असेंबली को स्टेट के रिगार्डिंग ये स्टेट जो असेंबली है इसमें भी यहाँ पर किसके लिए स्टेट के रिगार्डिंग लॉ बनाने का क्या है, अथॉरिटी है कि स्टेट से रिलेटेड जो भी इश्यूज होंगे वो कौन, स्टेट ही डील करेंगे, और स्टेट से रिलेटेड कोई भी इश्यूज सेंटर से भी अगर बात करने की जरूरत पड़े तो हो सकता है स्टेट असेंबली क्या करेंगे, सेंटर पे भी क्या करेंगे, बात करेंगे। तो आप लोग हम लोग जानते हैं कि जहाँ सेंटर है तो यहाँ पे हम लोग एक पद है प्राइम मिनिस्टर, ये जो है प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे जो है हेड के रूप में या मुखिया के रूप में वर्क करते हैं। तो उसी तरह से यहाँ पे स्टेट में जब स्टेट असेंबली देखते हैं तो यहाँ पर हम लोग चीफ मिनिस्टर्स का भी क्या सुनते हैं, नाम सुनते हैं। एक्चुअली में देखिए क्या है कि ये डिवीजन होना बहुत ही जरूरी था, और डिवीजन होना इसलिए भी जरूरी था क्योंकि जब हम लोग इन सभी चीजों को देखते हैं तो हमारे यहाँ पे क्या है, कल्चरल बहुत ज्यादा है, यहाँ पे रिलीजन्स के मामले में क्या है, बहुत ज्यादा जो है, बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ हर, हर धर्म हर जाति के लोग इस देश में क्या करते हैं, निवास करते हैं, और हर जाति हर धर्म के लोगों के लिए या हर एक को एक समान देखने के लिए सर्टेन जो है सेंटर की भी जरूरत पड़ती है, स्टेट की भी जरूरत पड़ती है, और साथ में जो है लोकल्स की भी जरूरत पड़ती है, क्योंकि यहाँ पे डाइवर्सिटी है और डाइवर्सिटी में अगर यूनिटी लाना है तो कहीं ना कहीं से पावर्स को क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा, ताकि इस सोसाइटी के, इस समाज के किसी भी लोगों को या किसी का भी क्या ना हो, किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो, हर एक के हितों को देखा जाए और हर एक के हितों पे क्या किया जाए, बात किया जाए। इसलिए जो है ऐसा सिस्टम्स को भी एडॉप्ट करना हम लोगों के लिए क्या था, जरूरी था। अगर ऐसा सिस्टम हम लोग एडॉप्ट नहीं करते तो कहीं ना कहीं से हमारे यहाँ एक दिक्कत जैसी बात बनी रहती, क्योंकि centre means Delhi, parliament means Delhi, और यहाँ पे जो है Delhi से एक रूरल लेवल तक को क्या करना, कंट्रोल करना कहीं ना कहीं से ये मुश्किल साबित होता है। अगर पावर डिवाइड है, पावर चैनल वाइज है, तो इसका मतलब वहां से हम लोग आसानी से क्या कर सकते हैं, चीजों को, अ, जो है मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग किसको देखते हैं, चीफ मिनिस्टर्स को देखते हैं, और स्टेट को भी क्या है, पावर है कि वो जो है अपने एरिया में, अपने स्टेट में जिन भी चीजों की पॉलिसीज की जरूरत पड़े तो उन सभी चीजों पे वो क्या करें, विचार करें, विमर्श करें और बात भी करें। नेक्स्ट जो हम लोग जो देखते हैं यहाँ पे क्या, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस। तो हम लोग एक चीज जानते हैं कि ये जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस है ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है सेक्शन है, क्योंकि पहले से ही, बहुत पहले से ही इस पे जो है बात हो रही है। क्योंकि यहाँ पे जब हम लोग इसको पढ़ते हैं, देखते हैं, तो हमारे जो है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी वो ये कहते थे कि डेवलपमेंट की शुरुआत जो है कहाँ से होनी चाहिए, एक विलेज लेवल से होनी चाहिए, एक गांव से होनी चाहिए। लेकिन जो है, अ, कुछ लोगों का ये भी मानना था कि नहीं, डेवलपमेंट की शुरुआत जो है शहर से होनी चाहिए। लेकिन गांधी जी की बातों को मानते हुए हमारे संविधान के जो, अ, मेंबर्स थे या संविधान सभा के जो मेंबर्स थे, उन्होंने कहा कि इसको जो है आर्टिकल 40 के तहत, 40 के तहत क्या किया जाए, संविधान में रखा जाए। और ये जो है किसका पार्ट था, ये जो है directive principles of state policy का क्या था, पार्ट था। तो इसको जो है directive principles of state policy में रखा गया और बाद में जब इसके एक्सपीरियंसेस को देखा गया तो कहा गया क्या कि पंचायती राज प्रॉपर तरीके से फंक्शंस नहीं कर रहा है। इससे रिलेटेड कई सारे कमेटीज भी बनाए गए, आप लोग इसको जो है पढ़े होंगे, सिक्स क्लास में भी आप लोग जो है इसको जो है पढ़े होंगे, जैसे Balwant Rai Mehta committee, Ashok Rai Mehta committee, कई सारे कमिटीज बनाए गए और अल्टीमेटली एक कमेटी और बनाया गया, एल एम सिंघवी कमेटी। और उस कमेटी ने यह कहा कि पंचायती राज तब तक फंक्शन नहीं कर सकता है जब तक उसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस ना दिया जाए। अल्टीमेटली क्या हुआ कि नाइनटी सेवेंटी थर्ड क्या हुआ, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ 1992 में, और इसके तहत पंचायती राज सिस्टम्स को क्या किया गया, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन के फॉर्म में रखा गया। और ये कहा गया कि ये जो पंचायती राज है, अब ये जो पंचायती राज फंक्शंस करेगा ये थ्री टियर स्ट्रक्चर पे क्या करेगा, फंक्शन करेगा। पहला जो इसका स्ट्रक्चर होगा वो क्या होगा, जिला लेवल पे होगा, दूसरा जो होगा ब्लॉक लेवल पे होगा, और तीसरा जो है ग्राम लेवल पे होगा, मतलब विलेज लेवल पे होगा। और विलेज लेवल पे जो हेड होंगे कौन होंगे, प्रधान या मुखिया होंगे। यहाँ पे जो हेड होंगे कौन होंगे, वो जो है समिति होंगे, और समितियों के अध्यक्ष मिलकर के जो है क्या बनाएँगे, प्रमुख बनाएँगे। और साथ में यहाँ पे क्या होगा, जिला परिषद होगा, और इसके मेंबर्स मिलके एक अध्यक्ष चुनेंगे जो किसके साथ वर्क करेंगे, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के साथ मिलकर के क्या करेंगे, ये वर्क करेंगे। तो ये अगर हम लोग डिवीजन देखते हैं और फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट को देखते हैं तो हम लोग को ये पता चलता है कि पावर जो है अब किसी एक के हाथ में नहीं है। पावर क्या है, डिवीजन है। इसका ये मतलब नहीं कि हम अगर प्राइम मिनिस्टर हैं तो मेरे ही कोई जो है क्या होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे, ऐसा नहीं है। क्योंकि यहाँ डेमोक्रेसी के साथ-साथ क्या है कि डेमोक्रेसी के साथ-साथ यहाँ पे पावर्स का डिवीजन भी है, किसी एक के हाथ में पावर को नहीं दिया गया है। और अगर डिवीजन है तो इसका मतलब यह है कि अगर सेंटर कोई वर्क करता है, स्टेट कोई वर्क करता है और पंचायत कोई वर्क करता है, तो इसका मतलब यह है कि जो गवर्नमेंट का, जो गवर्नमेंट का वसूल है या जो गवर्नमेंट को करना चाहिए वो शायद प्रॉपर तरीके से कर पाएगा। इसलिए कि गवर्नमेंट का एक ही मेन मकसद है कि लोगों को प्रॉपर तरीके से क्या देना, योजना का लाभ देना, संविधान का लाभ देना, कानून का लाभ देना। ये सारे के सारे चीजें जो बनाई गई है वो किसके लिए बनाई गई है, लोगों के लिए बनाई गई है। तो लोगों को ही क्या होना चाहिए, लाभ मिलना चाहिए। और साथ में जब एक कॉन्सेप्ट और देखते हैं बच्चे हम लोग, और वो कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट ये है कि हु इज सुप्रीम। अगर हम लोग बात करते हैं कि ये जो है यूपीएससी में और स्टेट सर्विस में सवाल पूछा हुआ है कि इंडिया में हु इज सुप्रीम, जैसे कि हम लोग यही अगर एक सवाल कर दें कि हु इज सुप्रीम, अगर हम लोग इसी सवाल को देखे, देखते हैं कि जैसे देख ले कि who is supreme, who is supreme in India, अगर ये देखते हैं और इसका जो ऑप्शन ए है क्या, कॉन्स्टिट्यूशन, दूसरा अगर सवाल ले लेते हैं पीपल, सी ले लेते हैं पार्लियामेंट, और डी नंबर में हम लोग ये ले लें कि सुप्रीम कोर्ट। तो अब इसमें अगर हम लोग ये बात करें कि इनमें से कौन सुप्रीम है, कहां पर, भारत में, क्या भारत का संविधान सुप्रीम है या भारत के लोग सुप्रीम है या पार्लियामेंट सुप्रीम है या सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है, तो अल्टीमेटली जब हम लोग बात करेंगे तो कहेंगे भारत के लोग जो है क्या है, सुप्रीम है, मींस पीपुल्स आर सुप्रीम। क्यों ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि हम लोग जो है ये चीज देखते हैं कि हमारे यहाँ क्या है, संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन है तो कॉन्स्टिट्यूशन किसके लिए है? मेरे लिए है, हम लोगों के लिए क्या है, संविधान है। और हम ही लोगों के द्वारा क्या किया जाता है, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशंस में अमेंडमेंट किया जाता है। कैसे? हम लोग वोट देते हैं और वोट के थ्रू जो है अपने जो है एमपीज चुनते हैं और एमपीज कहाँ पार्लियामेंट में जाते हैं और पार्लियामेंट में हम लोग जाते, जानते हैं कि पार्लियामेंट जो है कोई भी प्रोविजंस पे क्या कर सकता है, कॉन्स्टिट्यूशंस के अमेंडमेंट कर सकता है। तो भेजे कौन है? हम हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ जो है क्या है, ये जो है वो, अ, पार्लियामेंट, ये पीपुल इज सुप्रीम। तो ऐसे चीजों को जब हम लोग देखते हैं तो हम लोगों को पता चलता है कि वाकई में एक्चुअल में चीजें जो हैं क्या है और कैसे चीजों को हम लोग क्या कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं और साथ में जो है इसको कैसे जो है कंट्रोल कर सकते हैं। जस्ट इसके बाद जो दूसरा जो एक कॉन्सेप्ट आता है तो उस पे भी हम लोग क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। और ये जो डिस्कशन है वो ये है कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो क्या है, क्यों है और ऐसा क्या जरूरी था जिसने हम लोग क्या, जिसमें हम लोग क्या किए, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को एक्सेप्ट किए। जस्ट इसके दूसरा जो फीचर्स है वो जो है क्या है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट।
Parliamentary form of government को जब हम लोग देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि देखिए दुनिया में कई फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, पार्लियामेंट्री है, प्रेसिडेंशियल है, ठीक है, या तो दोनों ही है। लेकिन हम लोगों को क्या लगा कि बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है हम लोगों के लिए वो क्या है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। जब पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को हम लोग जब देखते हैं तो इससे ये पता चलता है कि पार्लियामेंट जो है वो क्या है। सबसे पहले नंबर बात तो ये होनी चाहिए कि पार्लियामेंट क्या है, पार्लियामेंट किसे कहते हैं, व्हाट इज पार्लियामेंट। जब हम लोग पार्लियामेंट किसे कहते हैं तो इससे ये पता चलता है कि parliament is a discussion place या parliament is a discussing place. मतलब ऐसा जगह है जहां पे क्या होते हैं, लोग बैठते हैं और वहां पे क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म का मतलब यह है कि पार्लियामेंट एक बिल्डिंग है जहां पे लोग क्या करते हैं, बैठते हैं और यहां पे जो है डिस्कस करते हैं। और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जब हम लोग यहां क्या किए, एडॉप्ट किए, तो इसमें जो है पार्लियामेंट में दो हाउस देखे। पहला जो हाउस है उसको हम लोगों ने कहा लोकसभा और दूसरा जो हाउस है इसको हम लोगों ने कहा राज्यसभा। इसको हम लोग कहे लोअर हाउस और इसको हम लोग कहे अपर हाउस। इसको जो है हम लोग अपर हाउस भी कहते हैं। देखिए ऐसा सिस्टम हम लोग क्यों एडॉप्ट किए, ऐसा सिस्टम हम लोग इसलिए एडॉप्ट किए कि जब हिंदुस्तान में, अ, ब्रिटिश हुकूमत करते थे तो उस वक्त ब्रिटिश प-, में क्या था, पार्लियामेंट्री सिस्टम था और हम लोग पार्लियामेंट्री सिस्टम को बहुत अच्छी तरीके से समझ भी चुके थे और वहां जो डेमोक्रेसी का जो कॉन्सेप्ट था ब्रिटेन में उसको भी हम लोग जो है बहुत अच्छी तरीके से समझ चुके थे, जिसके वजह से हम लोगों को ये लगा कि पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है बहुत बेहतर है इवन के प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी से या प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या है, बेहतर है। वो इसलिए है कि जब पार्लियामेंट्री फॉर्म की बात करते हैं तो हम लोग यहां ये कहते हैं कि equal, equal participation, equal participation for all, मतलब सबका क्या हो रहा है, पार्टिसिपेशन हो रहा है। मतलब ये कि यहाँ पे अगर पार्लियामेंट्री सिस्टम है और सबका पार्टिसिपेशन है तो इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ क्या है, डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट है। और डेमोक्रेसी का अगर कॉन्सेप्ट है तो इसका मतलब ये है कि हम लोग ये जानते हैं कि जो लोग 18 इयर्स कंप्लीट कर चुका है उसको जो है वोट देने का क्या है, अधिकार है। अगर वोट देने का अधिकार है तो इसका मतलब ये भी है कि वैल्यू ऑफ वोट, जो वैल्यू ऑफ वोट है, अगर आपके वैल्यू ऑफ वोट एक पर्सन पे एक है तो मेरा वैल्यू ऑफ वोट जो है वो भी क्या है, एक पर्सन पे एक ही है। और वैल्यू ऑफ वोट के थ्रू क्या होता है, अपने जो है रिप्रेजेंटेटिव को क्या करते हैं, वो चुनते हैं और अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनकर कहां भेजते हैं, पार्लियामेंट भेजते हैं। और जब पार्लियामेंट भेजते हैं तो फिर ये लोग क्या करते हैं, मेरे ही बिहाफ पे क्या करते हैं, बात करते हैं, डिस्कस करते हैं, डिबेट करते हैं कि हिंदुस्तान का कौन ऐसा एरिया है जो अभी भी क्या है, पिछड़ा है, वहां पे कैसे उस पिछड़ेपन को क्या किया जाए, खत्म किया जाए। क्या वहां पे योजना की जरूरत होती है कि योजना के द्वारा जो है वहां पे जो है पिछड़ेपन को खत्म किया जाए, या जो है वहां पे जो है स्पेशल अटेंशन की जरूरत है, या जो है वहां पे ऐसा तो नहीं कि वहां पे एजुकेशन का जो रेशियो है बहुत ही बेकार है, बहुत ही पुअर है, तो एजुकेशन पे वहां पे क्या किया जाए, काम किया जाए। कहीं ऐसा तो नहीं कि उस एरिया का सर्टेन जो कनेक्टिविटी है मेन जगह से या कहीं मेन मार्केट से नहीं है। तो इन सभी चीजों पे हम लोग क्या करते हैं, समीक्षा करते हैं, कहां पर, पार्लियामेंट में बैठ के। और फिर पार्लियामेंट वैसे जगहों के लिए क्या करती है, सर्टेन जो है रूल्स भी बनाती है और सर्टेन जो है क्या करती है, पॉलिसीज भी ले आती है, किसके लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए। तो अब जो है हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे देखते हैं लोकसभा, लोअर हाउस, जनरली इसको हम लोग क्या कहते हैं, लोअर हाउस। लोअर हाउस में कौन होते हैं, एमपीज होते हैं, एमपीज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं लोअर हाउस में। और ये जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं इसको हम लोग क्या करते हैं, वोट के थ्रू क्या करते हैं, यहां पर वोट के द्वारा यहां पर हम लोग एमपीज को चुन करके भेजते हैं। ये जो हाउस है, ये हाउस कितने साल तक, सिर्फ और सिर्फ ये जो है फाइव इयर्स तक क्या करती है, फंक्शन करती है। और फाइव इयर्स के जस्ट बाद क्या होती है, खुद ब खुद ये हाउस डिसॉल्व हो जाती है। और डिसॉल्व होने के जस्ट बाद फिर क्या होना करना पड़ता है, फिर से इसमें क्या होता है, इलेक्शन होता है। तो एक चीज तो ये भी पता चला यहां से कि हर पांच साल पे लोअर हाउस का इलेक्शन होता है और लोअर हाउस से ही क्या हम लोग देखते हैं कि प्रधानमंत्री भी नियुक्त किए जाते हैं। यहीं से क्या है, प्राइम मिनिस्टर भी है और साथ में जो है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी है। तो इसका मतलब हर पांच साल में प्राइम मिनिस्टर भी बदलते हैं और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी बदलते हैं। ये बात और है कि फिर से दोबारा अगर वही लोग जीत के जाएं तो हो सकता है फिर से वही लोग मिनिस्टर बन जाए, लेकिन पांच साल तक उसके अलावा नहीं। तो ये पार्लियामेंट्री जो फीचर्स है, इसका एक बहुत बड़ा जो ये जो है इंपॉर्टेंस है वो ये है कि एवरी फाइव इयर्स पे क्या होता है कि रीसफल होता है। इसमें एक चीज और भी हम लोग ये देख लेते हैं कि ऐसा सिस्टम इसलिए किया गया है कि अगर पांच साल के बजाय नहीं कि एक बार जीत के आए और हर हमेशा वो सरकार बनाते रहे और बनते रहे और कोई इलेक्शन नहीं होगा, क्या ऐसा हो सकता है? अगर ऐसा होता तो फिर जो है इसको हम लोग ना ही तो पार्लियामेंट्री फॉर्म कहते हैं और ना ही जो है हम लोग क्या कहते हैं, डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं। ये क्या हो जाता, फिर से डिक्टेटर हो जाता और वैसा ही नजर आता जैसा कि हम लोग कहां देखे थे कि ब्रिटिश ने हमारे यहां हुकूमत किया था और फ्रेंच में जो है फ्रेंच फ्रांस की भी क्या होती, क्रांति नहीं होती। इसका मतलब फिर यहां पे क्या होते कि कोई एक ही आदमी जो है सिंगल आदमी बॉस होता और वही जो है तब तक रूल करता जब तक वो चाहता। लेकिन पार्लियामेंट्री फॉर्म में ऐसा सिस्टम नहीं है। यहाँ पे क्या है, हर फाइव इयर्स पे क्या होते हैं, इलेक्शंस होते हैं और हर फाइव इयर्स के बाद सरकार बदलती है। दूसरा जो है एक है राज्यसभा, यहाँ पे एक हाउस और है, राज्यसभा है। राज्यसभा का ये मतलब है, इसको अपर हाउस कहते हैं कि राज्यसभा का मतलब ये है कि स्टेट, हर स्टेट से जिसका जिस तरह से प्रपोर्शन है, जिस भी पार्टीज का अपने प्रपोर्शन के हिसाब से स्टेट में क्या होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। और इनडायरेक्ट इलेक्शंस के तहत क्या होता है कि यहां पे, यहां से एमपी चुनकर स्टेट से किसके थ्रू, इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली इलेक्शंस के थ्रू यहां पे, यहां पे एज ए एमपी बनाकर भेजे जाते हैं। जब यहां पर एमपी बनाकर भेजे जाते हैं तो इसका मतलब यह है कि इसका भी क्या होगा, इंपॉर्टेंस होगा। इंपॉर्टेंस इसलिए है कि देखिए कह रहा है कि हमारा जो है सेंटर में पार्लियामेंट में स्टेट का भी क्या होगा, रिप्रेजेंटेशन होगा, और जो है डायरेक्ट जो है लोगों के द्वारा जो चुना गया है उसका भी क्या होगा, रिप्रेजेंटेशन होगा। तो कहा कि ये जो है ऐसा असेंबली होगा जो कभी भंग नहीं होगा।
और इसका क्या होगा, एक तो ये जो है कभी भंग नहीं होगा, तो कभी ये जो असेंबली है कभी भंग नहीं होता है, बल्कि क्या होता है कि यहाँ के जो एमपीज हैं, मेंबर्स हैं, क्या होता है एवरी टू इयर्स पे टू वन थर्ड, वन थर्ड जो मेंबर्स हैं क्या होते हैं, रिटायर करते हैं। मतलब ये कि ये असेंबली कभी भंग नहीं होता है, यहाँ के जो मेंबर्स हैं वन थर्ड मेंबर्स क्या होते हैं, रिटायर करते हैं। अब इसमें जो है टोटल जो है मेंबर्स कितने हो सकते हैं, तो 250 हो सकते हैं। इसमें जो टोटल मेंबर्स हो सकते हैं कितने हो सकते हैं, 552 हो सकते हैं। अभी इसमें जो टोटल जो मेंबर्स हैं वो कितने हैं, 543 अभी मेंबर्स हैं, क्योंकि ये जो है 104वां संविधान संशोधन के तहत जो दो मेंबर्स एंग्लो इंडियंस हैं उसको भी क्या कर दिए हैं, हटा दिए हैं। तो अभी जो है टोटल जो अभी हमारे यहाँ जो मेंबर्स हैं वो कितने हैं, 143 मेंबर्स हैं, और यहाँ पे कितना है, 245 मेंबर्स हैं, जिसमें से 12 मेंबर ऐसे हैं जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या करते हैं, नॉमिनेट करते हैं। तो ये अपर हाउस और लोअर हाउस का मतलब ये हुआ कि कोई भी बिल पे जब बहस होता है तो दोनों हाउस का क्या है, इंपॉर्टेंस है, और दोनों हाउस सहमत होता है तभी जो है उस बिल को जो है पास माना जाता है। एक्सेप्शन है इसमें क्या कि वो जो है बिल मनी बिल ना हो और फाइनेंस बिल ना हो, ठीक है। तो ये जो है हम लोग पार्लियामेंट्री सिस्टम को देख रहे थे, और ये था क्या, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी या पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को इसलिए हम लोगों ने अपनाया कि ये जो है हम लोगों के लिए उस वक्त के लिए क्या था, बेहतर था, और हम लोगों को समझने के लिए भी क्या था, अच्छा था। इसलिए जो हम लोग क्या किए, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को हम लोगों ने क्या किया है, अपनाया है, और ये जो है हम लोगों के लिए बेहतर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। इसके जस्ट बाद एक और हम लोग क्या देखते हैं, फीचर्स देखते हैं, और वो जो फीचर्स है वो है सेपरेशन ऑफ पावर। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है।
जब हम सेपरेशन ऑफ पावर की बात करते हैं तो इसको समझने के लिए हम लोगों को थोड़ा सा क्या समझना होगा, ऑर्गन ऑफ गवर्नमेंट को समझना होगा। जब ऑर्गन ऑफ गवर्नमेंट को समझते हैं तभी जो है हम लोगों को क्या जो है ये सेपरेशन ऑफ पावर जो है समझ में आएगा। पहला जो है वो क्या है, देखिए सबसे जो पहला है हमारे यहाँ क्या है, वो है लेजिस्लेचर। दूसरा जो है क्या है, एग्जीक्यूटिव, एंड थर्ड वन जो है जुडिशियरी। पहला देखिए कह रहा है क्या, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी। अब यहां क्या कहता है कि पावर जो है क्या होना चाहिए, कंप्लीट अलग होना चाहिए, सेपरेट होना चाहिए, कोई भी जो है एक दूसरे के साथ मिलकर वर्क ना करे और नहीं करना चाहिए। और ये जो सेपरेशन ऑफ पावर का जो कॉन्सेप्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक्चुअल में आप इसको ये देखें कि पूरा देश किस पे, यही तीनों सिस्टम पे क्या करता है, रन करता है, और यही तीनों सिस्टम जो है हिंदुस्तान की सभी चीजों को क्या करता है, रेगुलेट भी करता है और सभी चीजों को मेंटेन भी करता है। सबसे पहला हम लोग देखते हैं क्या, लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर क्या करता है, हम लोग जो है जानते हैं कि लेजिस्लेचर जो है क्या बनाता है, लॉ बनाता है। समझिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ये जो है पहला जो है क्या है कॉन्सेप्ट, लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर का काम क्या है, टू मेक द लॉ, मतलब लॉ बनाता है। एग्जीक्यूटिव का काम क्या है कि ये जो लॉ बनाए हैं इसी लॉ को क्या करता है, इंप्लीमेंट करता है। एक ने जो है लॉ बनाया, दूसरे जो है क्या किया, दूसरे ने जो है क्या किया, ये जो है लॉ को इंप्लीमेंट किया। और तीसरी जो बात है जुडिशियरी, ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। देखिएगा, समझिएगा इसको, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि एक ने लॉ बनाया, दूसरे ने इंप्लीमेंट किया और तीसरे ने प्रोटेक्ट किया। अब बात ये आ रही है कि अगर ये तीनों मिल जाए तो क्या जो लॉ बना रहा है और जो लॉ को इंप्लीमेंट कर रहा है और जो लॉ को क्या कर रहा है, प्रोटेक्ट कर रहा है, तीनों अगर आपस में मिल जाए तो क्या होगा, यही होगा कि फिर हम जैसा चाहें वैसा क्या कर सकते हैं, लॉ बना सकते हैं। हम पे जो है कोई किसी का जबरदस्ती नहीं, हम जैसा चाहें वैसा लॉ बनाएँगे और वैसे अपने मुताबिक लॉ को क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। और साथ में जो है चाहे तो उस लॉ का प्रोटेक्शन होगा या नहीं होगा वो कौन डिसाइड करेंगे, हम डिसाइड करेंगे। कहा कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस के जो फीचर्स है इसमें ये बात कहा गया कि जो ये ऑर्गन है तीनों ऑर्गन क्या करेंगे, सेपरेट तरीके से वर्क करेंगे। और इसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस ने क्या किए हैं, टाइम टू टाइम चीजों को बताए भी हैं और सर्टेन प्रोविजंस और सर्टेन आर्टिकल के साथ ये चीज मेंटेन किए हैं कि कहां-कहां रोक है और कहां-कहां रोका जा सकता है। तो अभी देखते हैं, जैसे यहां पे क्या है, एमपीज है और यहां पे क्या है, ब्यूरोक्रेट है, मींस आईएएस भी है और आईपीएस भी है। कि अगर आप लॉ बनाते हैं तो लॉ बनाने में एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर का रोल हो सकता है। कहां पे रोल हो सकता है कि जब कोई लॉ बन रहा हो तो वैसे कंडीशंस में जो एग्जीक्यूटिव के जो मेंबर्स हैं तो एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स क्या कर सकते हैं, एडवाइस कर सकते हैं। लेकिन अगर एग्जीक्यूटिव का हम लोग और डिवीजन देखें तो यहां पे क्या है कि दो चीज और दिखने को मिलता है, और वो दो चीज क्या है, वो दो चीज ये है कि एक है <clears throat> permanent, एक है परमानेंट एग्जीक्यूटिव और दूसरा क्या है, नॉन परमानेंट एग्जीक्यूटिव। जब नॉन परमानेंट एग्जीक्यूटिव की बात करते हैं तो इसको जरा समझिए, जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव है तो इसमें आईएएस है, आईपीएस है, आईपीएस है, उसके बाद जो है ब्यूरोक्रेट्स है, और नॉन परमानेंट एग्जीक्यूटिव में कौन है, मिनिस्टर्स हैं। <clears throat> Ministers हैं नॉन परमानेंट एग्जीक्यूटिव। तो कह रहा है कि एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव दोनों जो है क्या कर सकते हैं, मिलके तो वर्क कर सकते हैं, इसका बहुत ज्यादा जो है इफेक्ट दिखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर जुडिशियरी ये तीनों के साथ मिलकर वर्क करे तो इसका बहुत ज्यादा क्या होगा, इफेक्ट दिखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस में सर्टेन आर्टिकल के साथ ये कहा गया कि judiciary should be separated from legislature and executive. और इसको हम लोग अभी देखेंगे कि अगर जुडिशियरी को सेपरेट नहीं करता तो इसका क्या इंप्लीकेशंस हम लोग को दिखने को मिलता। तो इसलिए कहा गया कि ये जो तीन ऑर्गन है, तीनों ऑर्गन को क्या करना चाहिए, सेपरेटली वर्क करना चाहिए। किसके तहत? अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशंस। बट तीनों जो है क्या कर सकता है, चेक एंड बैलेंस का काम करता है और चेक एंड बैलेंस का काम कर सकता है। वो कैसे करता है ये भी देखते हैं। तो यहाँ पे चलिए, अगर यहाँ पे लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव हो सकता है मिल के वर्क कर सकता है, क्योंकि लेजिस्लेचर को एग्जीक्यूटिव की जरूरत पड़ती है कब? जब किसी पॉलिसीज का बनाना हो या किसी पॉलिसीज पे डिस्कशंस करना हो, वो इसलिए जरूरत पड़ती है कि जो सीनियर जो ब्यूरोक्रेट होते हैं उसके पास बहुत सारे क्या होते हैं, वो जो है <clears throat> बहुत सारे जो है वो जो है एक्सपीरियंस होते हैं, क्योंकि एज ए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट काम करते हैं, एज ए जो है कमिश्नर काम करते हैं, तो उनको जो है इस देश के पॉलिसी मेकिंग में एडवाइस की जरूरत पड़ सकता है, इसलिए कि वो जो है प्रैक्टिकल अप्रोच को एक लोअर लेवल से टॉप लेवल तक देखते आते हैं। तो यहाँ हो सकता है, लेकिन कह रहा है कि जुडिशियरी को जो है कभी भी आप जो है एक जगह नहीं रख सकते हैं, ये जो है कंप्लीट इस ऑर्गन को क्या करना होगा, सेपरेट रखना होगा। जैसे अब क्या कह रहा है कि लेजिस्लेचर लॉ बनाती है और जो है एग्जीक्यूटिव उस लॉ को इंप्लीमेंट करती है, लेकिन हो सकता है पार्लियामेंट कोई क्या कर रहा हो, ऐसा लॉ बना रहा हो जो क्या हो, इनकंसिस्ट हो। अगर कोई लॉ इनकंसिस्ट होगा या वो लॉ जो सोसाइटी के लिए अप्लीकेबल नहीं होगा, वैसे लॉ को सुप्रीम, ये जो है जुडिशियरी में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट आता है, सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकता है, वैसे लॉ को क्या कर सकते हैं, नन, नल एंड वाइड कर सकते हैं। और ये जो है संविधान में एक आर्टिकल है, आर्टिकल तेरह, आर्टिकल तेरह में ये जो है कंप्लीटली कहा गया है कि कोई भी लॉ क्या हो, इनकंसिस्ट हो, तो वैसे लॉ को सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकते हैं, नल एंड वॉइड कर सकते हैं। आप ये चीज यहाँ सोच सकते हैं कि अगर तीनों ऑर्गन एक साथ मिलके वर्क करता तो ऐसे कंडीशन में क्या होता, कोई ऐसा लॉ जो इनकंसिस्ट होता और सोसाइटी के लिए अप्लीकेबल नहीं होता, तो वैसे लॉ को भी सुप्रीम कोर्ट क्या कर देती, अलाउ कर देती। और अगर सुप्रीम कोर्ट वैसे लॉ को अलाउ करती तो आप खुद सोच सकते हैं कि उसका कंडीशंस क्या होता। तो ऐसे कंडीशंस में जो है हम लोग कह सकते हैं कि ये जो है लॉ क्या है, इनकंसिस्ट है और कहीं ना कहीं से ये जो है जरूरी है। तो इसी तरह से हम लोग ये कह सकते हैं एक फिगर के तहत कि एक क्या है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी, ये जो है तीनों जो है क्या करता है, चेक एंड बैलेंस का काम करता है। मान लेते हैं ये क्या है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी। अब जो है इससे भी ऊपर क्या है, इससे भी ऊपर क्या है, ये जो है संविधान मीन्स कॉन्स्टिट्यूशन। इसका मतलब ये है कि तीनों ऑर्गन अगर क्या करते हैं, अपने ही साथ और अपने ही काम पे फोकस करते हैं, किसके तहत, संविधान के तहत, तो वो कहीं ना कहीं से चेक एंड बैलेंस का काम करता है। और अगर संविधान के तहत नहीं करते हैं तो फिर चेक एंड बैलेंस जैसा काम नहीं करता है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि संविधान जो है क्या करती है, तीनों पे कहीं ना कहीं से उसका जो कंट्रोलिंग जो फैक्टर्स है उसको ये बनाए रखती है। अब जो है इसके जस्ट बाद एक फीचर्स जो है और है, तो वो फीचर्स जो है ये है फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस में, क्योंकि उसके बगैर जो है कुछ भी चीज पॉसिबल नहीं है। तो नेक्स्ट जो चैप्टर है फंडामेंटल राइट, उसको हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं और उस पे जो है डिस्कस करते हैं। एक्चुअल में ये देखते हैं कि क्या है फंडामेंटल राइट और हम लोगों के लिए क्यों जरूरी है। नेक्स्ट जो पॉइंट है हम लोगों के पास वो है फंडामेंटल राइट। नेक्स्ट है फंडामेंटल राइट्स। अगर हम लोग फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं तो क्या है फंडामेंटल राइट? ये वो राइट है जो किसी व्यक्ति के भौतिक और नैतिक विकास के लिए जरूरी है। बगैर फंडामेंटल राइट्स के कोई भी इंसान अपना जो है भौतिक और नैतिक विकास नहीं कर सकता। ये जो है बेसिक राइट्स है, ये जितने भी राइट्स है ये जो है क्या है, बेसिक राइट है। किसके लिए? एक इंसान को अपनी जिंदगी जीने के लिए। अगर किसी इंसान को क्या फंडामेंटल राइट्स ना दिया जाए या फंडामेंटल राइट्स ना मिले तो फिर जो है वो इंसान जो है कहीं ना कहीं से कुछ भी नहीं है। एक्चुअल में जो फंडामेंटल राइट्स का जो कॉन्सेप्ट है ये जो है हम लोगों के यहाँ जो है हो सकता है कि कुछ पार्ट्स ब्रिटेन से भी दिखने को मिलता है, लेकिन अमेरिका के बिल ऑफ राइट्स से जो है ये कॉन्सेप्ट हम लोगों को दिखने को मिलता है। और यहाँ पे जब फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं तो हमारे यहाँ <clears throat> मेनली छह तरह के क्या है फंडामेंटल राइट्स हैं। और <clears throat> ये जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस के पार्ट थर्ड के तहत जो है दिखाया गया है या पार्ट थर्ड में जो है रखा गया है। और पार्ट थर्ड में जो आर्टिकल है ये जो है आर्टिकल 12 से 35 तक हम लोगों को फंडामेंटल राइट्स दिखने को मिलता है। लेकिन जब हम लोग आर्टिकल 12 से 35 तक डिस्कस करते हैं तब पता चलता है कि कौन-कौन से ऐसे राइट्स हैं जो हम लोगों के लिए क्या है, जरूरी है। आर्टिकल 15 को अगर देखें तो उसमें क्या कहता है, किसी के साथ आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। लेकिन उससे पहले जो एक आर्टिकल है 14, आर्टिकल 14 क्या कहता है, आर्टिकल 14 कहता है equality before law and equal protection of law, all are equal on the eyes of law, no one is above the law, no one is below the law. इसका मतलब क्या है कि आर्टिकल जो है, आर्टिकल जो है ये जो है 14 से आर्टिकल 18 तक किसकी बात करता है, ये जो है इक्वलिटी की बात करता है। अब अगर इक्वलिटी की बात करता है तो इसका मतलब क्या है कि समाज में हर व्यक्ति को क्या देना होगा, इक्वलिटी देना होगा। जब तक आप इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं करते हैं, इक्वलिटी का दर्जा समाज में नहीं देते हैं, तो कोई भी व्यक्ति जो है क्या नहीं कर सकता है, अपने आप को डेवलप नहीं कर सकता है। क्योंकि अगर आप उसके साथ क्या करेंगे, पार्शियलिटी करेंगे, भेदभाव करेंगे, तो फिर जो है ना ही तो वो जो है नैतिक डेवलप कर पाएगा और ना ही जो है वो भौतिक डेवलप कर पाएगा। इसलिए जो इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट है वो जो है इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट जो है वो किसके लिए, सबके लिए क्या है, बराबर है। इसी तरह से जब आर्टिकल जब हम 15 की बात करते हैं तो आर्टिकल 15 कहता है there shall be no discrimination on the ground of colour, caste, sex, place of birth. मतलब आप किसी के साथ जो है डिस्क्रिमिनेट नहीं करते हैं, नहीं कर सकते हैं, नो डिस्क्रिमिनेशन। वहीं आर्टिकल जब हम लोग 16 की बात करते हैं तो आर्टिकल 16 क्या कहता है कि कोई भी व्यक्ति के साथ किसी भी तरह का या सरकारी नौकरी हो या कहीं पे भी किसी भी अपॉर्चुनिटीज में उसके साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हैं। साथ में यह भी कह रहा है कि किसी सेक्शन, समाज के किसी सेक्शंस का अगर क्या हुआ है कि जो है सोशली, इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली डेवलपमेंट नहीं हुआ है तो उसके लिए सरकार को क्या करना चाहिए, सर्टेन जो है उसके लिए अलग से योजना जो है बनाने की जरूरत है। इसके बाद जो है हम लोग जो है 17 को भी देखते हैं, 18 को भी देखते हैं, तो इसमें जो है किसकी बात करता है, इनइक्वालिटी की बात करता है। जैसे उसके बाद जब हम बात करते हैं तो किसकी बात करता है, फ्रीडम। आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 क्या कहता है, freedom of speech and expression of thought.
जब freedom of speech and expression of thought ही नहीं होगा तो क्या कोई इंसान या कोई व्यक्ति अपना डेवलपमेंट कर सकता है? ओबियसली नहीं कर सकता है। तो उसको जो है क्या देना होगा? फ्रीडम देना होगा। वो जो है किसी भी देश में, किसी भी देश के किसी भी जगह में जाकर रह सकता है, बिजनेस कर सकता है, वो जो है पीसफुल्ली जो है अपनी बातों को सरकार तक पहुंचा सकता है। तो ये जो है कहीं ना कहीं से आर्टिकल 19 का भी जो है क्या है, बहुत बड़ा रोल है। <clears throat> नेक्स्ट जो हम लोग बात करते हैं आर्टिकल 20, तो आर्टिकल 20 ये कहता है कि एक ही केस में किसी को दोबारा क्या नहीं दे सकते हैं, सजा नहीं दे सकते, इसमें जो है डबल जियोपार्डाइज। देन हम लोग जो है आते हैं आर्टिकल 21, तो आर्टिकल 21 बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये कहता क्या है, राइट टू लाइफ। मतलब ये कि कोई भी व्यक्ति का जो लाइफ है उसको कोई भी छीन नहीं सकता है, except procedure established by law. मतलब प्रोसीजर के थ्रू जो है वो जो है उसकी लाइफ को क्या कर सकता है, डिस्ट्रॉय कर सकता है, लेकिन हर व्यक्ति का क्या है, जीने का अधिकार है। और इसी में बाद में एक बात और आई, और वो ये आई कि सिर्फ जीने का ही अधिकार नहीं है, उसके साथ साथ क्या चाहिए, डिग्निफाइड लाइफ चाहिए। अब डिग्निफाइड लाइफ जब जैसे ही आया, इंक्लूड हुआ, तो इसका मतलब जो फंडामेंटल राइट्स है इसका जो दायरा है वो बहुत इंक्रीज किया, और इसके साथ साथ जो है लोगों की जो है <clears throat> राइट्स भी क्या होते रहे, वो बढ़ते रहे। इसके साथ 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 हम लोग एक चीज और देखते हैं कि कहा कि डिग्निफाइड जब वर्ड जुड़ा और डिग्निफाइड लाइफ की बात करते हैं तो उसके लिए जो सबसे जो पहला चीज है और वो है क्या, राइट टू एजुकेशन। अब राइट टू एजुकेशन को क्या किया कि आर्टिकल, आर्टिकल 21 ए के तहत जो है इसमें जो है 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 में किया गया और कहा कि 6 से 14 साल के बच्चों को क्या करेंगे, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देंगे। साथ में <clears throat> जो हम लोग देखते हैं कि जितने हमारे क्या है फंडामेंटल राइट्स हैं, इसके प्रोटेक्शंस के लिए कौन है, कहा कि इसके प्रोटेक्शंस के लिए कौन है, सुप्रीम कोर्ट है और हाई कोर्ट है। कहा कि फंडामेंटल राइट्स का अगर वायलेशन होता है तो आर्टिकल 32 के साथ और आर्टिकल 226 के तहत जो है ये कहां जा सकते हैं, supreme court and high court जा सकते हैं। इसीलिए आर्टिकल 32 को <clears throat> डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने यह कहा कि heart and soul of Indian constitution जो है कौन है, तो वो आर्टिकल 32 है। तो इस तरह से हम लोग क्या देखते हैं, फंडामेंटल राइट्स को देखते हैं। और अभी जो है हमारे यहाँ कितने हैं, 6 फंडामेंटल राइट है। पहले 7 फंडामेंटल राइट था, पहले जो है 7 फंडामेंटल राइट था और वो था राइट टू प्रॉपर्टी।
एक और राइट था, वो था राइट टू प्रॉपर्टी। लेकिन इस राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट से क्या किया गया है, इरेज किया गया है। और राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट से इरेज कब किया गया है, ये जो है फोर्टी फोर्थ जो है चवालीसवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1978 में हुआ था। और इस अमेंडमेंट के तहत जो है क्या किया गया कि <clears throat> राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट से हटाकर अब जो है इसे किसमें, लीगल राइट में रखा गया है। अब जो है ये कहां पे है, लीगल राइट के तहत आर्टिकल, आर्टिकल 300 ए के तहत इसको रखा गया है। तो कहीं ना कहीं से ये सब चीजें जब हम लोग देखते हैं तो पता चलता है कि एक इंसान को अपनी जिंदगी जीने के लिए इन सभी राइट्स जो है बहुत जरूरी है। इसके बगैर इंसान जो है अपना जो है डेवलप कर ही नहीं सकता है, चाहे वो भौतिक हो, नैतिक हो, थॉट हो, कोई भी प्रोसेस हो, ये जो है डेवलप कर ही नहीं सकता है। तो इसलिए जो है ये सब जो राइट्स है क्या है, बेसिक राइट्स है। और all fundamental rights are natural rights, ये भी हम कह सकते हैं, या ये भी कह सकते हैं कि ये जो है ह्यूमन राइट्स, नेचुरल राइट्स, ये सब के सब क्या है, ये जो है फंडामेंटल राइट्स के पार्ट है, क्योंकि जो है ये सब बेसिक राइट्स है और इन सभी राइट्स के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए और कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जा सकता है। इसके जस्ट बाद एक और हम लोगों के पास क्या है, थॉट है, और वो है सेकुलरिज्म। सेकुलरिज्म जो है ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और, अ, बहुत ही अच्छा क्या है, कॉन्सेप्ट है। इसको भी हम लोगों को देखना और जानना समझना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि इंडिया जो है क्या है, सेक्युलर स्टेट है। अगर हिंदुस्तान के स्टेट को सेक्युलर स्टेट कहते हैं तो ये क्यों कहते हैं, ये देख लेते हैं जरा। देखिए <clears throat> नेक्स्ट जो है हम लोगों का क्या है, सेक्युलरिज्म। क्या है सेकुलरिज्म? अगर हम लोग बात करें सेकुलरिज्म, तो अगर सेकुलरिज्म का डिफिनेशन को देखें तो ये जो है क्लियरली ये पता चलता है, इसका कहना है कि स्टेट हैज नो रिलीजन, मतलब ये कि स्टेट का कोई अपना जो है धर्म है ही नहीं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सेकुलरिज्म कहते हैं। मतलब ये कि स्टेट हैज नो रिलीजन, मतलब स्टेट का जो है अपना कोई धर्म है ही नहीं।
अगर स्टेट किसी एक धर्म को प्रमोट करती है तो हिंदुस्तान के सभी धर्मों को क्या करती है, प्रमोट करती है। और ये जो है हम लोग जब आर्टिकल 25, 26, 27 जब पढ़ते हैं तो उसमें जो है ये चीजें हम लोगों को आ, समझ में आता है कि इस देश में कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को क्या कर सकते हैं, अपना सकते हैं, क्योंकि धर्म जो है क्या है, अंतःकरण का विषय है। इसलिए there shall be no in force, मतलब यहाँ फोर्स नहीं है, इनफोर्स है ही नहीं, कुछ भी नहीं है। इसका मतलब ये है कि स्टेट जो है धर्म के मामले में क्या है, न्यूट्रल है। अगर न्यूट्रल है तो इंडिया के कॉन्सेप्ट में तो हर कोई हर जगह है, लेकिन अगर सपोर्ट में है तो हर जगह है, क्योंकि स्टेट का कोई धर्म है ही नहीं। अगर स्टेट क्या करती है कि अगर कोई यात्रा होता है या जो है कोई जो है फेस्टिवल्स होता है, सपोज मान लेते हैं कि हिंदुस्तान में आ, क्या है कल्चरल डाइवर्सिटी है, यहाँ पे रिलीजियस क्या है डाइवर्सिटी है, तो किसी एक धर्म के मानने वालों को क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है, तो दूसरे धर्म के मानने वालों को भी क्या करती है, वो प्रोटेक्ट करती है। यहाँ पे जो है न्यूट्रल का कॉन्सेप्ट इंडिया में नहीं है, अगर है तो सबके लिए है, नहीं है तो किसी एक के लिए नहीं है। लेकिन इंडियन सेकुलरिज्म वेस्टर्न सेकुलरिज्म से क्या है, थोड़ा सा अलग है, क्योंकि वहां पे जो वेस्टर्न सेकुलरिज्म है वहां पे क्या है कि स्टेट जो है धर्म को लेके क्या है, कंप्लीट न्यूट्रल है। मतलब ये कि जैसे हम हैं तो हम अपने ऑफिस में क्या कर सकते हैं, कोई भी फोटो, धार्मिक फोटो रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। हम जो ऑफिस जाते हैं तो हम जो है कोई भी धार्मिक ड्रेस भी पहन के क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं इंडिया में। और हम जो है क्या करते हैं कि ऑफिस में भी क्या कर सकते हैं, प्रेयर कर सकते हैं, या जो है नमाज पढ़ सकते हैं, या जो है पूजा कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। लेकिन वेस्टर्न जो कॉन्सेप्ट है कि कह रहा है कि आप जो है ऑफिस में ऐसा कुछ नहीं कर सकते, आपको जो भी करना है क्या है, आप घर में करें या उससे रिलेटेड जो धार्मिक प्लेस है वहां करें, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। तो इंडिया में इसलिए जो है हिंदी में इसको जनरली क्या कहते हैं, पंथ निरपेक्ष कहते हैं, और वेस्टर्न में इसको क्या कहते हैं, धर्म निरपेक्ष कहते हैं। लेकिन इंडिया के कॉन्सेप्ट में देखें तो यह है कि state has no religion, state का कोई अपना राजकीय धर्म नहीं है। और अगर स्टेट इंडिया में क्या करती है, किसी एक धर्म को प्रमोट करती है, तो इसका मतलब यह है कि स्टेट जो है सभी धर्मों को क्या करती है, प्रमोट करती है। तो आज हम लोग इतना ही देखते हैं और फिर जो है नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे देखेंगे। आज हम लोग जो देखें कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सर्टेन जो की फीचर्स है उसको देखें। उसमें जो है पहला हम लोग बात किए फेडरलिज्म, दूसरा हम लोग समझे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, तीसरा समझे सेपरेशन ऑफ पावर, और चौथा जो है हम लोग क्या देखें सेकुलरिज्म, ये चौथा जो है फंडामेंटल राइट, और पांचवा हम लोग देखें सेकुलरिज्म। तो नेक्स्ट क्लास में फिर हम लोग फर्दर इससे आगे देखेंगे। तब तक के लिए बच्चे thank you, शुक्रिया। <clears throat>